हेलो गाइस, क्या हाल चाल है मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों। मैं हूं आपका इमरान भाई और आज हम आपको बताएंगे Adobe फोटोशॉप अगर 2024 यूज करते हैं तो आपको एक सर्विस दिखाई देता है ऐसे। इस सर्विस को कैसे बंद करना है आपको इस video में मैं बताऊंगा। तो अगर आप इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं तो आपको यह जीनियस अलर्ट सर्विस आपको हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा आपके कंप्यूटर से। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको कुछ बताना चाहते हैं इस सर्विस के बारे में। अगर Adobe फोटोशॉप 2024 आप यूज करते हैं क्रैक वर्जन, तो अगर आप नेट कनेक्ट करते हैं तो आपको ऐसा पॉपअप दिखाई देता है। यह नोटिफिकेशन तब तक खत्म नहीं होता है जब तक आपका नेट कनेक्ट रहता है। अगर नेट डिस्कनेक्ट करते हैं तो यह नोटिफिकेशन खत्म हो जाता है, लेकिन जब आप नेट कनेक्ट करते हैं फिर से यह नोटिफिकेशन आ जाता है। इस नोटिफिकेशन को हम लोग कहते हैं Adobe Photoshop genius alert service. यह आपको हमेशा ये नोटिफिकेशन करता है कि आप जो यूज़ कर रहे हो वो क्रैक वर्जन है, आप इसको खरीदिए, आप इसको बाई कीजिए। इस तरह का नोटिफिकेशन ये बार बार देता है और आपका जब भी काम होता है तो आपका काम को बीच में रोक देता है और रोकने के बाद से दोस्तों वो कभी भी आप कट करना चाहते हैं तो कट नहीं होता है। आपको फोटोशॉप को क्लोज करना पड़ता है। क्लोज करने के बाद से दोस्तों आप फिर से चालू करते हैं तो फिर से वही बार बार दिखाई देता है। तो इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसे ख़त्म करना है और हमेशा हमेशा के लिए कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक video देखिए और चलिए फटाफट हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लेके चलते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे इसे बंद करना है। फाइनली गाइस आप देख सकते हैं हमने फोटोशॉप को ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद से मैं एक फाइल को ओपन करता हूँ तो आप देखिएगा यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगा। उस नोटिफिकेशन को कैसे बंद करना है हम इस video में यही जानने वाले हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह नोटिफिकेशन में काम कर रहा था तो आ चुका है। तो दोस्तों आपने देखा कि लाइव में दिखाया कि मेरा नेट कनेक्ट है यहाँ पे, और मैंने जैसे ही फोटोशॉप को ओपन किया और अपना काम स्टार्ट करने जा रहा था तब तक ये पॉपअप आ गया, ये नोटिफिकेशन आ गया। किसकी तरफ से है? Adobe फोटोशॉप की तरफ से है। तो यहाँ पे मैं लर्न मोर पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको Adobe Genuine Service, Adobe Genuine Service दिया गया है और आपको परचेस करने के लिए बताया जा रहा है कि आप फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट जो भी आपको ऑफर दिया जाए, यहाँ पे शॉप ना होगा ऑफर दिया जा रहा है आप इसे खरीदने के लिए। तो हमें इसे नहीं खरीदना है, हम नहीं खरीदते और कट कर देते हैं तो दोस्तों मेरा कट हो जाता है और हम फिर से फोटोशॉप ओपन करेंगे, फिर से वही प्रोसेस होगा। तो इसको बंद कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको दोस्तों यहाँ पे दिखाई देता है ऑल नोटिफिकेशन, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से ऑल सेटिंग में जाना है। ऑल सेटिंग में जाने के बाद से यहाँ पे अपडेट एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगा विंडोज़ सिक्योरिटी, तो यहाँ पे विंडोज़ सिक्योरिटी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिखाई देगा फायरवॉल नेटवर्क एंड प्रोटेक्शन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे बहुत सारा दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको कहीं ध्यान नहीं देना है, यहाँ पे ध्यान देना है एडवांस सेटिंग पे। एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पर परमिशन पूछा जा रहा है, यस कर दीजिए। यस करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ओपन हो गया। अब ओपन होने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है इनबाउंड रूल और यहाँ पे आउटबाउंड रूल, तो हमें यही दोनों पर काम करना है। सबसे पहले हम इनबाउंड रूल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है न्यू रूल, यहाँ पे न्यू रूल पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है प्रोग्राम, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे पूछा जाएगा पाथ, आपको पाथ सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद से नेक्स्ट करना है। ब्राउज पे क्लिक करना है। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे मैं आपको शुरू से बता दे रहा हूँ कि आपका सी ड्राइव होगा। सी ड्राइव में जाने के बाद से यहाँ पे प्रोग्राम फाइल होगा। प्रोग्राम फाइल पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको Adobe दिखाई देगा। Adobe पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे Adobe फोटोशॉप 2024 दिखाई देगा। Adobe फोटोशॉप 2024 पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिखाई देगा आपको ये प्लगइन्स जितने भी फाइल है। तो यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद से यहाँ पे फोटोशॉप दिखाई देगा। यहाँ पे फोटोशॉप पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे पाथ हम लोग ने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद से दोस्तों हमें नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद से दोस्तों हमें फिर से नेक्स्ट करना है और फिर से नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे कोई एक नाम लिख सकते हैं, जैसे कि हम लिख सकते हैं फोटोशॉप, फोटोशॉप 2024 लिख सकते हैं और हम इसे कॉपी कर ले रहे हैं। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं लिखना है। इसके बाद से हमें करना है फिनिशिंग। फिनिशिंग पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से दोस्तों हमें फिर से कट कर देना है। कट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आना है आउटबाउंड रूल पर, यहाँ पे क्लिक करना है और सेम प्रोसेस करना है। जैसे मैंने इन बाउंड पे किया है सेम इसी तरह आउटबाउंड पे भी करना है। तो दोस्तों यहाँ पे न्यू रूल पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद से दोस्तों हम प्रोग्राम में कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे फिर से पाथ सिलेक्शन करने के लिए बता रहा है। तो पाथ सिलेक्शन करने के लिए वही प्रोसेस फिर से आपको करना है। यहाँ पे सी ड्राइव में जाना है, प्रोग्राम फाइल्स में जाना है, Adobe फोटोशॉप में जाना है। यहाँ पे Adobe फोटोशॉप 2024 आपको दिखाई देगा। आपका जो वर्जन होगा 24, 22, 23 जो कुछ भी होगा यहाँ पे दिखाई देगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है फोटोशॉप की जितने फाइल्स है ये सारे फाइल्स दिखाई दे रहा है। यहाँ पे फोटोशॉप ई एक्स ई आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद फिर से एक बार करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद फिर से करना है नेक्स्ट। और यहाँ पे लिखना है फोटोशॉप में जो कॉपी किया था इसे पेस्ट कर देना और यहाँ पे फिनिश कर देना है। फिनिश करने के बाद से दोस्तों यह हमारा कम्प्लीटली सेटिंग हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ Adobe फोटोशॉप में जाकर आपको लाइव कि वहाँ पे दिखाई दे रहा है कि नहीं नोटिफिकेशन। यहाँ पे Adobe फोटोशॉप यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ मैं और क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे फोटोशॉप ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद से दोस्तों आप देखिएगा एक मैजिक। आइए मैं एक फ़ाइल ले लेता हूँ। यहाँ पे फाइल लेने के बाद से यहाँ पे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद से दोस्तों मैं आपके सामने कुछ देर वेट करता हूँ, आपको नोटिफिकेशन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू हमारा टाइमिंग देख सकते हैं और यहाँ पे आप नेट देख सकते हैं और यहाँ पर जो कुछ भी है आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इतना देर में आने का रहता है नोटिफिकेशन तो आ चुका होता है, लेकिन दोस्तों हमने हमेशा हमेशा के लिए ये सर्विस को बंद कर दिया है, हमने वो नोटिफिकेशन को बंद कर दिया है। कंग्रेचुलेसन दोस्तों, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने Adobe फोटोशॉप 2024 के अलर्ट जीनियस सर्विस को बंद कर दिया है। और ये Adobe Genuine Service को बंद करने के बाद से दोस्तों अब अपना फोटोशॉप को कंटिन्यू यूज़ कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक मिनट हो चुका है, लेकिन आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो बहुत ही इंजॉय कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।